दोस्तों, जब से हरियाणा में हरियाणा कौशल रोजगार निगम का गठन किया है, जब से हरियाणा कौशल रोजगार निगम का जो विरोध है वो चल रहा है, उसी को लेकर दोस्तों एक बड़ी खबर है। अगर आप भी जाना चाहते हैं तो वीडियो अंत तक जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel Yogi Smart में। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Yogi Smart को Subscribe नहीं किया है तो Please Subscribe कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा लें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ Telegram Channel को ज्वाइन कर लें। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे Telegram Channel का नाम है Yogi Smart. दोस्तों, ये जो कटिंग है ये भी हमने Telegram Channel पर शेयर कर दी है और ये देख सकते हैं कौशल रोजगार निगम का विरोध क्यों, आखिर क्यों हरियाणा कौशल रोजगार निगम का जो विरोध है वो किया जा रहा है, तो जान लेते हैं। दोस्तों, हरियाणा कर्मचारी संघ के प्रधान सुभाष लांबा हरियाणा कौशल रोजगार निगम के गठन का विरोध कर रहे हैं। उन्होंने लगता है कि जो ठेकेदार कर्मचारी प्रोविडेंट फंड और आईपीएफ का पैसा जमा नहीं कर नहीं कराते थे, कम पैसा देते थे, उनको चुगुन से कर्मचारी छुटकारा पा रहे हैं। अगर अब हरियाणा कौशल रोजगार निगम की शर्तें सामने आ रही हैं तो उसमें कर्मचारियों की सेवा की सुरक्षा की गारंटी नहीं रही। जो कर्मचारी इस समय एजेंसियों के जरिए लगे हुए हैं उनको ज़्यादा पैसे प्राप्त हो रहे हैं, उन्हें भी गारंटी नहीं है कि कौशल रोजगार निगम के जरिए नियुक्ति की शर्तें जो तैयार की जा रही हैं वह भी सही हैं या गलत हैं। निगम के रेट अलग अलग कर दिए गए हैं। जहां दसवीं पास कर्मचारी लगे हुए हैं उनके स्थान पर बारहवीं पास योग्यता कर दी है। जिन पदों की कर्मचारी कार्यरत उसमें कुछ पद हरियाणा कौशल रोजगार निगम के पोर्टल पर नहीं है। अलग अलग विभागों के काफ़ी कर्मचारी बाहर हो गए हैं। और दोस्तों, गलियारे में यह चर्चा भी हरियाणा कौशल रोजगार निगम चूँकि सरकारी है कि योजना के जरिए जो कर्मचारी रखे जाएंगे भविष्य में वो रेगुलर होने की मांग कर सकते हैं। एनएचएम में कर्मचारियों को इस साल इसी आयोग के दायरे में आएंगे, क्योंकि मिशन ग्रेड में लगे हुए अभी तक प्रावधिक तीस हज़ार रुपये तक के मासिक वेतन वाले कर्मचारियों को इसके दायरे में लाया गया है, यानी कि पदों की शुरुआती वेतन तीस हज़ार रुपये से कम है, वे इसमें दायरे में आएंगे, भले ही आज उनको तीस हज़ार रुपये से ज़्यादा वेतन मिल रहा हो। इसमें साफ है कि जिन पदों का वेतन तीस हज़ार रुपये से ऊपर है वो आज से आज वे ज़्यादा वेतन पा रहे हैं, इसके दायरे में नहीं आएंगे, मगर इसके लिए संबंधित विभाग को मुख्य सचिव की अनुमति लेनी होगी। तो दोस्तों, इसमें आपकी सैलरी तो घटेगी, ये तो आपको पता है, और ये भी नहीं पता कि आपको कितने समय तक उसमें रखा जाएगा। अगर आपकी उसमें ज़्यादा से ज़्यादा हरियाणा कौशल रोजगार निगम में तीस हज़ार रुपये आपकी सैलरी जो है वो रहने वाली है। तीस हज़ार से ज़्यादा आपकी सैलरी नहीं होगी दोस्तों, ये आप ये नोट कर लेना। और अभी तक तो ये भी शामिल नहीं हुआ है, क्योंकि हरियाणा कौशल रोजगार निगम पर जब आप पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो उसमें काफ़ी विभागों के नाम दिए भी नहीं गए हैं।
तो दोस्तों इसका बहिष्कार कर रहे हैं क्योंकि इसमें हरियाणा एनएचएम में भी अब फ़िलहाल 700 जो है ड्राइवर लगाए गए हैं, वो भी हरियाणा कौशल रोजगार निगम के तहत। बाकी उनकी काफ़ी जगह तो ज्वाइनिंग भी नहीं करवाई जा रही है। आपने एक न्यूज़ देखी होगी जो कि हिसार ज़िले से थी, उसमें उन कर्मचारियों को बार बार कहीं पर भेजा जा रहा है, कभी कहीं पर भेजा जा रहा है, लेकिन उनकी ज्वाइनिंग नहीं हो रही है और ज्वाइनिंग लेटर उनके हाथ में है और उनकी विभाग जो है उनकी ज्वाइनिंग नहीं करवा रहा है। आखिर ये क्या मामला है, इसकी गहराई में जाएंगे ज़रूर दोस्तों, और आपके साथ भी इसकी इन्फॉर्मेशन भी शेयर ज़रूर करेंगे। स्टेप बाय स्टेप आपको हर पॉइंट पर चर्चा करके आपके साथ आपको बताएंगे। अब आपने कमेंट बॉक्स में ये बताना कि हरियाणा कौशल रोजगार निगम का जो गठन किया गया है और इसके तहत होने वाली भर्तियाँ ठीक हैं या फिर नहीं है, ये अपने ज़रूर बताना है कमेंट बॉक्स में। और वीडियो यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो यूट्यूब चैनल Yogi Smart को Subscribe कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा लें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके।